तो, तो नेक्स्ट Project हमारे पास है build a timer that counts down from a specific time. Okay, so ये क्या करेगा, एक timer बनाना है जो कि हमारे पास जो स्पेसिफिक टाइम से काउंट करना शुरू करेगा। तो ईजी है, देखते हैं कैसे करेंगे हम लोग। मैं यहाँ पे सेवन डॉट जे एस देता हूँ, ठीक है, इसको कमेंट कर लेते हैं हम लोग और यहाँ लिख देते हैं सेवन डॉट जे एस। तो यहाँ पे सेवन डॉट जे एस और यहाँ पे आर एफ सी कर देते हैं, आर एफ सी, और यहाँ पे आते हैं रेंडर कर लेते हैं सेवन डॉट जे एस को, ठीक है। सेवन रेंडर भी हो गया यहाँ पे। अब सेवन डॉट जे एस पे आते हैं और यहाँ पे हमें काउंटडाउन चलाना है, ठीक है। तो पहली चीज़ तो साइड इफेक्ट जनरेट करनी है हमें, है ना। सेट टाइम आउट पे साइड इफेक्ट जनरेट करना है कि हर सेकंड पे री रेंडरिंग को, ठीक है। और किसमें री रेंडरिंग हो, जो हमारा स्टेट हो, ठीक है, पार्टिकुलर स्टेट पे। तो हम क्या करते हैं, उस पार्टिकुलर स्टेट को ले लेते हैं, कॉन्स्ट टाइम, टाइम ले लेते हैं और सेट टाइम ले लेते हैं। तो टाइम और सेट टाइम हो गया यहाँ पे। अब यहाँ पे इक्वल टू यूज स्टेट कर देते हैं, equal to use state, okay. और यहाँ पे साठ सेकंड तक timer लगा देंगे, ठीक है, साठ सेकंड का timer है। अब साठ सेकंड का timer साठ सेकंड चलेगा, ठीक है। तो डिफ के अंदर जाते हैं, यहाँ पे लिख देंगे टाइम लेफ्ट, कितना बचा है टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे टाइम हमारे पास होगा टाइम। तो फिलहाल इनिशियल वैल्यू क्या है टाइम की, साठ है, और टाइम सेकंड लिख देते हैं, सेकंड, ओके। सो इस तरीके से कर देते हैं। या देखते हैं हम लोग कैसा आ रहा है अभी, टाइम लेफ्ट सिक्सटी सेकंड, ठीक है। अब इसको, इस टाइम को हमें नीचे करते रहना है, ठीक है, कम करते रहना। तो हमें सेट टाइम से क्या करना पड़ेगा, यूज़ इफेक्ट चला के यहाँ पे माइनस वन करना पड़ेगा टाइम को, ठीक है, और कुछ इंटरवल में। तो कैसे कर सकते हैं, यूज़ इफेक्ट चलाते हैं, ठीक है, और कहते हैं कि अगर आ, पहले हम चला लेता हूँ, और यहाँ पे आपके पास क्या होती है, ब्लैंक डिपेंडेंसीज होती है, लेकिन हमें किस डिपेंडेंसी पे, ब्लैंक या फिर किसी डिपेंडेंसी पे रख सकते हैं, हमें टाइम की डिपेंडेंसी, यानी हमें इसी पे रेंडर करना है, ठीक है, टाइम पे री रेंडरिंग करनी है। तो यहाँ पे साइड इफेक्ट जनरेट होगा टाइम पे। हम कहते हैं अगर टाइम बड़ा है ज़ीरो से, ठीक है, तभी तो काम करेंगे, क्योंकि हमें माइनस में थोड़ी ना ले जाना है टाइम की, माइनस में चला जाए टाइम, ऐसा तो करना नहीं है। तो हम कर देते हैं const timer is equal to set time out, और सेट टाइम आउट्स को हम लोग क्या करेंगे, हर एक सेकंड पे चलाएंगे, और उससे हर एक सेकंड पे चलाने पे सेट टाइम को, आ, सेट टाइम को हम लोग जो भी पार्टिकुलर टाइम होगा उसमें से माइनस करते रहेंगे वन को, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे ये चलाएंगे हम लोग एक एक सेकंड पे। हो गया हमारा काम, ईजी हो गया। अब नेक्स्ट हमारे पास हो गया कि इसको रिटर्न कर देंगे, ठीक है, और रिटर्न कर देंगे हम लोग इसको, और रिटर्न क्या करेंगे, जैसे ही काम पूरा हो जाएगा, है ना, timer जो है वो बड़ा, क्या कहते हैं, timer जो है वो ज़ीरो के आसपास हो जाएगा, तो हम क्लियर कर देंगे टाइम आउट।
ठीक है, तो clear time clear time out करना था, क्लियर इंटरवल कर दिया, क्लियर टाइम आउट, और इसमें क्या पास करेंगे, timer. अब देखते हैं क्या चल रहा है। ओके चल रहा है, शुरुआत से एकदम शुरुआत से आते हैं, चल रहा है ना। तो इसके लिए मेरे को एक मिनट वेट करना चाहिए क्या ज़ीरो होने का। Implement a simple to do list application with add और रिमूव फंक्शनैलिटी। ओके ठीक है, तो हमें सिंपल टू।